अयोध्या में हम एक सुसज्ज मीडिया सेंटर बना रहे हैं, जिसमें हम, क्योंकि वहाँ पर हमारी अपेक्षा है कि मीडिया को बहुत इंटरेस्ट है तो वहाँ पर मीडिया नेशनल, इंटरनेशनल और प्रादेशिक सब तरह के मीडिया वहाँ पर जाएंगे, टीवी चैनल्स वहाँ पर जाएंगे, तो उनको सुचारू रूप से वहाँ पर मीडिया वहाँ पहुँच सके, वहाँ पर जो है एक जगह उनको कलेक्ट होने की जगह रहे और उनको हम जो है पूरा अयोध्या के बारे में बता सके और बाद में उनका दर्शन भी करा सके। इसकी व्यवस्था हम वहाँ एक मीडिया सेंटर बना के इस तरह की व्यवस्था कर रहे हैं। वहाँ जाने आने में उस दिन दिक्कत होगी तो हमारा विचार ये है कि लखनऊ से ही उनको ले जाने की व्यवस्था करें 22 तारीख को, और 22 तारीख को फिर उनको जो है सब कार्यक्रम होने के बाद वापस लखनऊ तक ले आए। पर ये मीडिया सेंटर हमारा केवल 22 तारीख नहीं, आगे भी हमारा फैसिलिटेशन चलता रहेगा। मीडिया सेंटर हमारा 7 दिन तक रहेगा, उसके आगे भी हम पूरे 3 महीने तक वहाँ फैसिलिटेशन मीडिया का करेंगे।
रजिस्ट्रेशन का एक प्रोसेस आपने बताया था, रजिस्ट्रेशन क्या फैसिलिटीज़ होंगी और कब तक सबको कार्ड अवेलेबल हो पाएंगे?
रजिस्ट्रेशन का पोर्टल हमारा पीआईबी की तरफ से खुल गया है, जो कि सब नेशनल, इंटरनेशनल और प्रादेशिक मीडिया के लिए खुला हुआ है, और यूपी गवर्नमेंट यूपी के मीडिया का रजिस्ट्रेशन अपनी तरफ से कर रही है। और ये हमारा मेरे ख्याल से 17 तारीख तक हमारा रजिस्ट्रेशन है। उसके बाद हम वहाँ उनको सिक्योरिटी पासेस वगैरह उपलब्ध कराएंगे।
फॉरेन मीडिया भी आ रही है तो उसके रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या होगा?
फॉरेन मीडिया जो भी जहाँ पर जो है अधिकृत जे वीसा के ऊपर यहाँ फॉरेन मीडिया है, उनको भी हमारा इनवाइट है कि जो आना चाहे उनकी व्यवस्था हम करेंगे।
मीडिया पर्सन्स को क्या इनर सर्कल में अलाउड होगा या कब अलाउड होगा उसके बारे में थोड़ा।
जो शुरू के अंदर है वो तो वहाँ पर सारा का सारा टेलीकास्ट की ब्रॉडकास्ट की व्यवस्था दूरदर्शन ने करी है, 40 कैमरा लगाए हैं और 4K के अंदर वो ट्रांसमिशन करेंगे, जो कि जी ट्वेंटी में उन्होंने किया था, पहली बार किया था, अब ये यहाँ पर फिर वो 4K में करेंगे। परंतु उसके बाद एक बार जब मेन कार्यक्रम खत्म हो जाता है, उसके बाद हमारा यही प्रयास रहेगा कि जितना मीडिया, अधिकृत मीडिया वहाँ पर जाता है, उनके लिए भी हम एक स्लॉट रखें और उनको भी मंदिर में ले जा सके और विद कैमरा ले जा सके, जिससे कि वो वहाँ का कवरेज अंदर का अपने आप से भी कर सकेंगे।
हेल्थ की फैसिलिटीज़ के बारे में भी आपने बताया था, उसके बारे में बताएं किस तरह की।
हाँ, हेल्थ की फैसिलिटीज़ में क्योंकि ये यहाँ पर ये अब शुरू हो गया है और 22 तारीख को तो मेन कार्यक्रम है, उसके बाद 23 तारीख से जब जो है पब्लिक के लिए भी कपाट खुलेंगे तो वहाँ पर भारी संख्या में लोगों के आने की संभाव आने का अपेक्षा है श्रद्धालुओं की, तो उनके लिए पूरी व्यवस्था हेल्थ की करी गई है। और अभी मैं 10 तारीख को गया था तो वहाँ 2 हॉस्पिटल मैंने खुद विजिट किए थे। एक श्री राम हॉस्पिटल है जो कि अयोध्या में ही है, 120 बेड का है, और वहाँ पर भी इमरजेंसी के लिए 10 बेड उपलब्ध है। और फिर एक राजऋषि दशरथ हॉस्पिटल है जो लगभग दस एक किलोमीटर दूर है, वहाँ साढ़े तीन सौ बेड से अभी हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने उसे उद्घाटन किया। साढ़े तीन सौ बेड से साढ़े पाँच सौ बेड वहाँ की व्यवस्था करी गई है, जिसमें केंद्र सरकार ने भी आर्थिक योगदान दिया है। वहाँ पर पचास इमरजेंसी बेड, वेंटिलेटर बेड सब कुछ उपलब्ध है, सारे स्पेशलिटीज़ के लोग उपलब्ध हैं। और साथ ही केंद्र सरकार ने भी <clears throat> अपनी तरफ से जो यहाँ का एम्स का ट्रॉमा सेंटर है, उन्होंने 12 से 15 पिछले चार दिन में वहाँ पर लगभग 200 हेल्थ प्रोफेशनल्स की इमरजेंसी रिस्पांस की ट्रेनिंग करी है, जिससे कि कोई भी अगर इमरजेंसी आती है तो उसके अंदर किस तरह से उसमें कार्य किया जाए, इसकी ट्रेनिंग करी गई है। हमने सूचना दी है कि एम्स रायबरेली, एम्स गोरखपुर और जो दिल्ली के एम्स हैं और जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं दिल्ली के, साथ ही BHU वाराणसी, ये सब भी अलर्ट पे रहेंगे अगले 1 महीने तक कि कोई भी इमरजेंसी आए तो उसके लिए वो अलर्ट पे रहेंगे। और एक भीष्म इमरजेंसी रिस्पांस एक क्यूब करके है जो अत्याधुनिक फैसिलिटी है, जिसको कहीं नेचुरल कैलामिटी आती है तो वहाँ ले जाया जाता है, उसको अयोध्या में हम स्टेशन कर रहे हैं, जिससे कि best in the world facility हम अयोध्या में अगर कोई आती है, कोई।